अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम तीसरा राइट पढ़ने जा रहे हैं। किस चीज़ का? चिल्ड्रन राइट टू रीड का। और वो ये है कि बच्चों को ये हक होना चाहिए कि वो चूज़ करें वो क्या पढ़ना चाहते हैं, ना कि हम उन पे इम्पोज करते हैं। आ, ये सवाल क्यों अहम है? ये सवाल अहम है उनकी पर्सनल एजेंसी की डेवलपमेंट के लिए, और वो क्या है इसको अभी हम गो थ्रू करते हैं और देखते हैं। तो सबसे अहम चीज़ यहाँ आती है कि जब आप बच्चों को चॉइसेस देते हैं और बच्चे अपनी मर्ज़ी से अपने लिए कहानियाँ की किताबें चूज़ करते हैं और वो ये जानते हैं कि हमने क्या पढ़ना है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है, उन्हें ये पता चलता है कि हमारा हक है कि हम चूज़ कर सकते हैं, हम पे चीज़ें इम्पोज नहीं की जानी चाहिए। नंबर टू, आ, बच्चे जब अपनी मर्ज़ी से किताबें चूज़ करते हैं तो वो किताबों को अपनी मर्ज़ी से पसंद और नापसंद करते हैं और उनकी क्रिटिकल एप्रिसिएशन जो है उनके अंदर डेवलप होती है, उनके अंदर लिटरेसी बिहेवियर डेवलप होता है और उनकी जो लिटरेसी स्किल्स हैं वो इम्प्रूव होती हैं। क्यों इम्प्रूव होती हैं? क्योंकि जब आप खुद चूज़ करते हैं अपनी मर्ज़ी से तो बुनियादी तौर पे आपकी ज़्यादा इंगेजमेंट होती है रीडिंग से और लर्निंग से, आप उसे शौक़ से पढ़ते हैं। क्यों? और इसलिए कि जब आप रीडिंग कर रहे होते हैं और अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर रहे होते हैं तो आप में ज़्यादा कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है। और हमारी चॉइस हमारे साथ क्या करती है, वो ये बताती है कि जो बच्चे आ, खुद चॉइस करते हैं किताबों को, खुद चूज़ करते हैं, वो बुनियादी तौर पे अपनी जो स्कूल की एकेडमिक स्किल्स हैं मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट में, उनमें भी उनकी स्कोरिंग बहुत अच्छी होती है और उनकी एकेडमिक सक्सेस बेहतर हो जाती है डिसीजन मेकिंग स्किल्स के पैदा होने की वजह से। अब हम इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखेंगे कि हमें रिसर्च फाइंडिंग्स क्या बताती हैं कि जब बच्चों को हम एजेंसी देते हैं तो उन्हें क्या फ़ायदा होता है। पहला फ़ायदा, बच्चों में डिसीजन मेकिंग पावर डेवलप होती है। वो ये जानते हैं कि हमें कौन सी कहानी पसंद आई, कौन सी नहीं आई, और वो अपना ओपिनियन बिल्डअप करते हैं कि हमारा कौन सा फेवरेट ऑथर है और कौन सी जो राइटर है वो हमारा नापसंदीदा राइटर है या उसकी कहानी हमें पसंद नहीं है। जब बच्चे खुद से किताबें चूज़ करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि रीडिंग का मकसद क्या है, इस कहानी में क्या बताया जा रहा है, और उनकी एस्थेटिक और क्रिटिकल स्किल्स जो हैं वो डेवलप होती हैं। रिसर्च फाइंडिंग्स हमें ये भी बताती हैं बुनियादी तौर पे कि बच्चे जब अपनी मर्ज़ी से किताबों को चूज़ करते हैं और पढ़ते हैं तो उनकी इंटेलेक्चुअल एंगेजमेंट होती है। किताबें उन्हें वैरायटी ऑफ चीज़ें बताती हैं, चाहे वो साइंस से रिलेटेड हों, चाहे वो मैथमेटिक्स से रिलेटेड हों। किताबों को और कहानियों को जब हम बच्चों को देते हैं तो वो बुनियादी तौर पे उनके अंदर एक शौक़, एक एंथुजियाज़म पैदा करती हैं और उनसे उनकी एक इंगेजमेंट डेवलप हो जाती है। बच्चे किस किस्म के जो तरीके से जब हम उन्हें एजेंसी देते हैं आ, तो वो क्या क्या कुछ कर सकते हैं, हमें उनके लिए क्या करना है, हमें बच्चों को कैसे इस प्रोसेस में इंगेज करना है, उसका एक बेहतरीन तरीका ये हो सकता है कि जब हम बेस्ट ऑथर चूज़ करते हैं जिसने इस साल किताब लिखी है बच्चों के लिए, तो हम बच्चों से वोट दिला सकते हैं। इससे बच्चों की एम्पावरमेंट, बच्चों की डिसीजन मेकिंग और इम्प्रूव होती है और उनको ये एहसास होता है कि हमारी आवाज़ें अहमियत रखती हैं। तो बुनियादी तौर पे उन्हें सोसाइटी के डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में शामिल करना ये एक किस्म का उन्हें उनका हक देना है ताकि वो अपनी चॉइसेस को देख सकें कि वो क्या है और कितनी मेजॉरिटी जो है वो उससे एग्री करती है या डिसएग्री करती है। उसके अलावा जब हम बच्चों को रीडिंग मटेरियल प्रोवाइड कर रहे होते हैं तो हमें चाहिए कि हम variety of reading material provide करें, वो डिफरेंट जॉनर्स का हो, उसमें मिस्ट्री भी हो, साइंस फिक्शंस भी हो, उसमें मज़ाहिया नॉवेल्स भी हों, उसमें लैंग्वेज डिफ़िकल्टी भी हो सकती है मल्टीपल लैंग्वेज की, उसके अंदर लैंग्वेज डाइवर्सिटी भी हो सकती है, उर्दू में भी हों, अंग्रेज़ी में भी हों, पंजाबी में भी हों, मुख्तलिफ़ ज़बानों में वो किताबें हों और किताबों की मल्टीपल लेंथ भी हो सकती है और मुख्तलिफ़ किस्म की फॉर्मेट जो हैं अगर हम वो बच्चों को देंगे तो बच्चों को उनमें से चूज़ करना आसान हो जाएगा। एजुकेटर्स और केयर गिवर्स इस प्रोसेस को बेहतर बना सकते हैं फैमिलीज़ के साथ इंगेज होके, ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ इंगेज होके जो प्रिंट या डिजिटल मटेरियल जो है बच्चों के लिए पब्लिश कर रहे हैं, उनको देख के और उनको बच्चों तक पहुंचा के और उनके पेरेंट्स तक उनको एजुकेट करके और सपोर्ट करके। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ बच्चों को देते हैं एक वैरायटी ऑफ टेक्स्ट को पढ़ने की, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें ये भी देखना पड़ता है बच्चे किसके साथ पढ़ रहे हैं और जो बंदा और जो टीचर या पेरेंट उसको पढ़ा रहा है उसके अंदर वो स्किल्स मौजूद हैं ताकि वो बच्चे की क्यूरोसिटी को कायम रख सके। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है चाइल्ड का अपने टीचर के साथ, अपने दोस्त के साथ, अपने कज़न के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ एक बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप बिल्डअप करने का। Thank you.